So guys welcome to Daily Football Madness. और यहाँ पे जर्मनी ने लास्ट मिनट्स के अंदर जो है Fulkrug ने विनर स्कोर कर लिया और जर्मनी अपने ग्रुप के अंदर टॉप के ऊपर फिनिश करेगी। I would say कि यार स्विट्जरलैंड ने बहुत अच्छा गेम खेला, they would be disappointed कि वो ग्रुप भी टॉप कर सकते थे और एक बड़ी फेमस विन होती जर्मनी के अंदर, जर्मनी के against. But it was a good match. कुछ इश्यूज हैं uh, जर्मनी को लेके, वो मैं थोड़े से डिस्कस करूंगा आज की लाइनअप को लेके स्पेशली। um, उसके अलावा थोड़ी सी Araujo की सिचुएशन के ऊपर बात करेंगे, Marc Guiu की सिचुएशन के ऊपर बात करेंगे और बारसा एथलेटिक जो है वो प्लेऑफ्स के अंदर नहीं पहुंच पाई आगे, उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जर्मनी के मैच के ऊपर बात करते हैं। यार आ, यार लाइनअप ना देखें, मुझे ना जर्मनी का थोड़ा सा इशू लग रहा है। देखें, मैं बहुत दफा एम्फसाइज करता हूँ इस चीज के ऊपर कि वाइड प्लेयर्स की कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस है फुटबॉल के अंदर। आप ऐसा नहीं कि मॉडर्न फुटबॉल के अंदर वाइड प्लेयर्स की या विंगर्स की, आउटराइट विंगर्स की इंपॉर्टेंस है। ओवरऑल अगर आप बायर्न पे चले जाएं, जब रिबरी और रॉबन होते थे, आप थ्री पीट देख लें जिसमें बेल और क्रिस्टियानो रोनाल्डो लेफ्ट साइड के ऊपर खेलते थे, राइट साइड के ऊपर बेल खेलते थे। आप बार्सिलोना की टीम देख लें जहां पे एक साइड पे मेसी खेलते थे, दूसरी साइड के ऊपर जो है वो नेमार खेलते थे। इसी तरह आप माने और सालाह को देख लें, इसी तरह और भी बहुत सी एग्जांपल हैं। वाइड प्लेयर्स की जो इंपॉर्टेंस है ना, गोल स्कोरिंग वाइड प्लेयर्स की, वो बहुत ज्यादा है, because उसमें ना स्पेस मिलती है, ब्रीदिंग स्पेस मिलता है मिडफील्ड को, और इवन जो आपके स्ट्राइकर्स होते हैं उनको भी ब्रीदिंग स्पेस मिलता है। मुझे जर्मनी का इशू ये लगता है, देखिए इनके इनके पास इतने अच्छे जो हैं वो टेक्निकल प्लेयर्स हैं ना, जैसे काय हैवर्ट्स हैं, फ्लोरियन विट्स हैं, गुंडोगन हैं, जमाल मुसियाला को मैं एक साइड पे रखता हूं because वो वाइड ही खेल रहे होते हैं राइट साइड के ऊपर। आज थोड़ा सा वाइड नहीं खेल रहे थे, आज सेंट्रल भी खेल रहे थे फ्लोरियन विट्स और जमाल मुसियाला पोजीशंस भी स्विच कर रहे थे, तो सेंट्रली खेल रहे थे। देखिए ऑफ the ball जो जर्मनी की फॉर्मेशन थी ना वो थी फाइव, जिसमें आंड्रेज जो थे ना वो वो सेंटर बैक्स के बीच में चले जाते थे और जो आपके फुल बैक्स थे वो बिल्कुल पैरेलल में आ जाते, तो फाइव थ्री आगे टोनी क्रूज और आपके फ्लोरियन विट्स, जमाल मुसियाला और अप फ्रंट जो आपके पास थे गुंडोगन और काय हैवर्ट्स। ऑन the ball तो चीजें चेंज होती रहती हैं, जब आपके पास कंट्रोल है आप डिफरेंट फॉर्मेशंस, डिफरेंट सेटअप्स जो है वो ट्राई करते रहते हैं, लेकिन सेंट्रल था, ठीक है। Kimmich जो है वो विंग बैक बन जाते थे ऑन the ball और मिडल स्टार्ट जो है वो भी विंग बैक बन जाते थे ऑन the ball. लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट देखें, डेविड राउम राउम जब आए तो वो एक प्रॉपर विंग बैक भी खेल सकते हैं, ठीक है। मिडल स्टार्ट जो है वो उस तरह के विंग बैक नहीं है, राइट, वो एक लेफ्ट बैक है। Same is the case with Kimmich, वो अच्छा तो खेल सकते हैं बट वो जो एक विड्थ प्रोवाइड करने वाली जो एबिलिटी होती है ना राइट साइड के ऊपर, वो आप किमिक से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। तो it was very central in my opinion. The issue is के इट्स वेरी सेंट्रल। अब यहाँ पे और थोड़ा सा नागल्समैन ने काफी ज्यादा देर कर दी भाई। I was like कि यार बहुत मतलब 60, 55, 60 मिनट्स के ऊपर, ये मैक्सिमम 65 मिनट्स के ऊपर, 60 मिनट्स के ऊपर मैक्सिमम जिस तरह गेम चल रही थी, अब मतलब सिंपल रियलाइजेशन हो रही थी कि भाई काय हैवर्ट्स को आप निकालो, काय हैवर्ट्स या फिर गुंडोगन में से किसी एक को आप निकालें और आप जो है वो Fulkrug को लेके आए, और आपको साने लाना पड़ेगा लेफ्ट साइड के ऊपर या फिर कोई और प्लेयर लेके आए। आपके पास अच्छी खासी ऑप्शन, आपको लेफ्ट साइड के ऊपर विड्थ चाहिए थी। इवेंचुअली आप डेविड रोम को लेके आए और आप, आपने जमाल मुसियाला को निकाला और आप साने को लेके आए और Fulkrug को भी लेके आए, तो चीजें वर्क करी, राइट। जिस, जिस तरह की आप फुटबॉल खेलना चाहते थे इवेंचुअली वो वर्क। देखें पॉइंट क्या है कि फ्लोरियन विर्ट्ज में हमेशा से थोड़ा सा मुझे डाउट रहता है, ठीक है। ये जो हंगरी हो गया, स्कॉटलैंड हो गया, ये पहला छोटा टेस्ट था अभी जर्मनी का स्विट्जरलैंड के अगेंस्ट, जिनके पास ज्यादा क्वालिटी थी। तो थोड़े से आगे आप टीम्स आएंगी जहां पे आप, आपको वो डिफेंड भी करना पड़ेगा। तो ऑफ the ball भी मुझे थोड़े से इश्यूज लग रहे हैं जर्मनी के, पेस के अगेंस्ट जब आपको डिफेंड करना पड़ेगा तो मुझे इश्यूज लग रहे हैं। आज भी स्विट्जरलैंड ने बहुत जो है वो तंग किया जर्मनी को, तो ये एक बड़ा इशू है कि ऑफ the ball क्या बनेगा, ठीक है। दूसरा सबसे बड़ा इशू ये है कि एवरीथिंग is very central, और मुझे ऐसा लगता है कि गुंडोगन को ना बेंच कर सकते हैं, ना फ्लोरियन विर्ट्ज को बेंच कर सकते हैं। जमाल मुसियाला तो खेलनी चाहिए, obviously was very good right side के ऊपर, प्रॉपर विंगर है, ठीक है। काय हैवर्ट्स भी खेल रहे हैं। तो आप, मैं जो पॉइंट मेन बताना ये चाह रहा हूं कि जो काय हैवर्ट्स हैं, गुंडोगन है और Florian Wirtz, they are very central player. मेरे हिसाब से इन तीनों को इकट्ठे नहीं खेलना चाहिए, ठीक है। uh, मुझे if you really ask me, I would go with Gundogan और फ्लोरियन विर्ट्ज में से कोई एक खेले। आंड्रेच और क्रूज ने तो खेलना ही खेलना है, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्लोरियन विर्ट्ज में से और गुंडोगन में से कोई एक खेले। लेफ्ट साइड के ऊपर आपके पास प्रॉपर वाइड प्लेयर होना चाहिए। I would personally go with Fulkrug. I don't understand कि भाई Fulkrug को क्यों नहीं खिला रहे वो। Fulkrug आप भी देखिए आज उन्होंने बहुत अच्छा गोल स्कोर किया और वो प्रॉपर नंबर 9 है, ठीक है। अब आपके पास जब आप, आप, आप फ्लोरियन विर्ट्ज को खिला रहे हैं, गुंडोगन को खिला रहे हैं और काय विर्ट्ज को खिला रहे हैं, ना आपके पास प्रॉपर नंबर 9 है और ना आपके पास प्रॉपर वाइड प्लेयर है। ये सबसे बड़ा इशू है। कम से कम एक चीज तो सॉल्व करें। मैं तो चाहता हूं कि जर्मनी अपनी दोनों चीजें सॉल्व करे। तो कहीं ना कहीं ये इश्यूज थे कि it was very central और स्विट्जरलैंड अच्छा प्रेस कर रही थी, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा प्रेशर क्रिएट हो रहा था और बहुत ज्यादा गलतियां भी हो रही थी यहाँ से जर्मनी से। जर्मनी तो रूडिगर ऑब्वियसली वो उनकी जो <laughs> चाल है जिसकी वजह से ऑन साइड रहा वो, तो जिस तरह वो भागते हैं वो एक काफी ज्यादा फनी चीज चल रही है। लेकिन यार जर्मनी को चीजें सॉर्ट आउट करनी पड़ेगी। ये मेरी अपनी पर्सनल ऑब्जर्वेशन है, मैंने आप लोगों को बता दी कि मुझे लगता है कि इट्स वेरी सेंट्रल और वाई विड्थ नहीं है और प्रॉपर नंबर नाइन नहीं है और हर एक दूसरे की स्पेसेस के अंदर टेक्निकलिटी के ऊपर बहुत ज्यादा रिलाई किया जा रहा है। लेकिन जब आप बड़ी टीम्स के अगेंस्ट आएंगे वो आपको खोलेंगी भी, ठीक है, वो आपको इन बिहाइंड भी खोलेंगी और वो इतनी आसानी से आपको सेंट्रली से खेलने नहीं देंगी, आपको वाइड जाना पड़ेगा। और जब उन प्लेयर्स को वाइड जाना पड़ेगा जो कि वाइड प्लेयर्स नहीं है तो फिर वो उतने ज्यादा इफेक्टिव नहीं होंगे। खैर इवेंचुअली जर्मनी ने पॉइंट ले लिया। Switzerland would be disappointed but was a good performance from Switzerland. अब आ जाते हैं थोड़ी सी बारसा की न्यूज़ के ऊपर। देखिए बारसा एथलेटिक जो है वो प्लेऑफ्स में नहीं आगे जा पाई और टू वन हार गए वो। खैर मैच तो मैंने नहीं देखा, लेकिन मैंने कहा आपको जल्दी से ये न्यूज़ बता दूं कि सेकंड डिवीजन के अंदर बारसा एथलेटिक जो है वो प्रमोट नहीं हो पा रही। I think Cordoba के अगेंस्ट मैच था उनका। Marc Guiu उस मैच में खेल रहे थे। मोस्ट लाइकली Marc Guiu का जो है वो लास्ट मैच होगा ये बार्सिलोना के लिए, because as per latest news Marc Guiu to Chelsea is very close, Chelsea is very interested. सिर्फ सिक्स मिलियन का रिलीज क्लॉज है। I don't know यार, देखिए मुझे जो फाइनेंशियल सिचुएशन बारसा की लग रही है ना, मुझे नहीं लगता कि बारसा इसको ना कर पाएगी। Barca will accept it, right, Barca sell कर देगी, क्योंकि भाई बड़े मसले चल रहे हैं यार। वन रेशियो वन से हम अभी I don't know, कभी पॉजिटिव न्यूज आती है कभी नेगेटिव न्यूज आती है। लेकिन देखिए पॉइंट ये है कि अगर आपको Marc Guiu को यूज करना है ना तो उसको रोकें, अगर आपको उसको यूज नहीं करना तो भाई उसको जाने दें, चाहे वो छह मिलियन या दस मिलियन। छह मिलियन में I am not really happy कि हमारे यंगस्टर्स, अच्छे खासे यंगस्टर छः छः मिलियन में जाते हैं, वो ब्राजील से इधर उधर से जो है वो साठ साठ पचास पचास मिलियन में जा रहे हैं। Marc Guiu एक अच्छा यार स्ट्राइकर है, एक प्रॉपर स्ट्राइकर है, और देखिएगा आप चेल्सी में अगर उसको मौके मिलेंगे तो he will do good, तो एक अच्छी साइनिंग होगी चेल्सी के लिए। बट मुझे नहीं श्योरिटी लग रही कि बारसा करना क्या चाह रही है। विक्टर रोक के ऊपर श्योर नहीं है, Marc Guiu के ऊपर को उनको चेल्सी को बेच रहे हैं, तो आगे क्या होगा I don't know. क्या सिर्फ हम लेवांडोव्स्की के ऊपर रिलाई कर रहे हैं पूरा सीजन, तो I am not really sure, because अगर फॉर एग्जांपल इंजर्ड हो गए या परफॉर्मेंस ना निकली तो फिर आप क्या करेंगे? तो मुझे समझ नहीं लग रही इस चीज़ की कि बारसा क्या करना चाहिए। फिर फेरन टोरेस की भी न्यूज़ आती रहती है कि बारसा उनको भी बेचने का सोच रही है, तो I am not really sure कि स्ट्राइकर पोजीशन के ऊपर मैं ये चाहूंगा कि कहीं ना कहीं एक बाय बैक क्लॉज रखे बारसा, लेकिन I am not really sure कि बारसा रख पाएगी। खैर अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। देखिए Araujo की न्यूज़ आ रही है और Araujo से क्वेश्चन पूछा गया कोपा अमेरिका की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि भाई बारसा का क्या, उन्होंने कहा भाई, उन्होंने यार मतलब मुझे समझ नहीं लगी, उन्होंने कहा भाई मैं कोपा अमेरिका के ऊपर फोकस हूँ। इसका मतलब ये है कि भाई सिंपल सी बात है, आप समझ जाएं।
Araujo जाते हैं ज्यादा पैसा, बहुत से प्लेयर्स से कम पैसा मिल रहा है और वो पिछले ढाई तीन साल से आपके one of the main players leaders हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा कि Araujo गलत है अपनी जगह के ऊपर, कहीं ना कहीं आपको वो स्पेस क्रिएट करनी पड़ेगी अपनी सैलरी में, और वो तभी होगी जब वन रेशो वन, वरना आपको वेट करना पड़ेगा। Araujo भी वेट कर रहे हैं, बारसा भी वो वन रेशो वन में जाने का वेट कर रही है ताकि सैलरी स्पेस आए तो थोड़ा सा बेहतर ऑफर दे सकें वो Araujo को। Araujo ये वाली ऑफर एक्सेप्ट नहीं करेंगे जो उनकी टेबल पे, क्योंकि करनी होती तो अभी तक वो कर चुके होते हैं, ठीक है, नहीं करनी ना तो इसलिए वो कह रहे हैं कि भाई अभी वो साफ आपको बता रहे हैं कि भाई कोपा अमेरिका के बाद देखी जाएगी, और कोपा अमेरिका के बाद ही या यूरोज के बाद ही बारसा की फाइनेंशियल सिचुएशन का पता लगेगा। और बारसा को हो सकता है कि अगर Araujo को बेहतर ऑफर देनी पड़े तो उनको फिर स्पेस भी खाली करनी पड़ेगी किसी और प्लेयर को बेच के, अगर वन रेशो वन रूल में नहीं आते तो। ये बड़ी सिंपल सी सिचुएशन है Araujo की, और थोड़ी सी डाइसी सी सिचुएशन है, क्योंकि अगर इन बिटवीन कोई बहुत अच्छी ऑफर कोई बड़ा क्लब लेके बायर्न तो दे ही रही है उनको, और कोई आ जाती है जो कि वो कहेंगे भाई ये तो मैं इनकार कर ही नहीं सकता, और बारसा की ऑफर उनको बहुत छोटी लगे, तो let's see के क्या होता है। बहरहाल Kimmich की भी न्यूज चल रही है थोड़ी बहुत अब दोबारा, लेकिन उसके अंदर Kimmich के अंदर देखें 20 मिलियन, मैं आपको अक्सर बताता हूँ 20 मिलियन ग्रॉस सैलरी रिपोर्ट हो रही है जो कि 10 मिलियन नेट से ज्यादा है। मेरा नहीं ख्याल कि बारसा ये अफोर्ड कर सकती है, मेरी अपना पर्सनल ओपिनियन ये है, बारसा ये अफोर्ड नहीं कर सकती। और स्पेशली इस रेस के अंदर Real Madrid, Arsenal, City, Liverpool सब हैं, ये पांच क्लब हैं, ठीक है, तो कैसे करेगी बारसा कंपीट? तो it's simple in my opinion, बहुत दफा मैं कह चुका हूँ, या तो Kimmich वो लेवांडोव्स्की वाला सीन होगा कि मुझे बारसा के लिए खेलना है, नहीं तो बारसा Kimmich को साइन नहीं कर पाएगी and they will look for other solutions. तो गाइस मोर और लेस जो है वो यही न्यूज है। अपना opinion they regarding everything in the comment section, like कर दिया, सब्सक्राइब कर दिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्कल बारसा।